हेलो क्लास, आज की वीडियो में हम Exercise 2.2 को देखेंगे कैसे किया जाएगा। इससे पहले वाली वीडियो में हमने Exercise 2.1 को कंप्लीट कर लिया था। तो देखते हैं Exercise 2.2 का फर्स्ट सवाल क्या कह रहा है कि find the value of polynomial five x minus four x square plus three. ठीक है, इसमें इसकी वैल्यू निकालनी है किस किस पॉइंट पे, जब एक्स का मान जीरो होगा तब, जब एक्स का मान माइनस वन होगा तब, और जब एक्स का मान टू होगा तब। तो देखते हैं कैसे करेंगे। तो सबसे पहले हम इसका क्वेश्चन उतार लेते हैं। तो इसका क्वेश्चन क्या कह रहा है, फर्स्ट इसका कह रहा है कि five x minus four x square plus three, इसकी वैल्यू निकालनी है किस किस पॉइंट पे, जब एक्स का मान क्या हो जीरो तब, जब एक्स का मान क्या हो माइनस वन तब, और जब एक्स का मान क्या हो टू हो तब निकालना है। तो सबसे पहले हम ये जो इक्वेशन दी है, ये पॉलिनोमियल जो दिया है, इसको लेट कर लेते हैं पी एक्स। तो पी एक्स इक्वल टू क्या दिया है, five x minus four x square plus three, ये दिया हुआ है। तो पहले हम क्या निकालेंगे, एक्स इक्वल टू जीरो पे। तो यहाँ पे लिख लेंगे एक्स इक्वल टू जीरो पे निकालेंगे तो एक्स से क्या पुट करेंगे जीरो। तो यहाँ आएगा P zero equal to five multiply zero minus four multiply zero का स्क्वायर प्लस थ्री। अब देखो फाइव को अगर जीरो से मल्टीप्लाई करोगे तो क्या मिलेगा जीरो। अब देखो जीरो का स्क्वायर जीरो और जीरो को फोर से मल्टीप्लाई जीरो, तो ये दोनों वैल्यू क्या हो गई कैंसिल आउट, तो बचा क्या थ्री। तो इसका आंसर क्या आ गया थ्री आ गया। ठीक, अब निकालेंगे x equal to minus one पे, तो देखते हैं कैसे करेंगे। तो यहाँ पे देखो पी माइनस वन रखेंगे तो एक्स की जगह हर जगह माइनस वन रखना है, तो five multiply minus one minus four multiply minus one का स्क्वायर प्लस थ्री। अब देखो फाइव वन जा फाइव और माइनस और यहाँ प्लस, तो क्या आएगा माइनस का फाइव, माइनस वन का स्क्वायर वन आएगा, फोर वन जा फोर, माइनस का फोर प्लस थ्री। अब देखो पाँच और चार कितना होगा नाइन, माइनस माइनस प्लस, ठीक, साइन लगेगा किसका माइनस का, नाइन आया प्लस थ्री। अब माइनस करेंगे कितना आएगा सिक्स, वो भी ये देखा है तो माइनस का बड़ा है तो माइनस का साइन लग जाएगा और यहाँ से आंसर आ जाएगा माइनस सिक्स। अब तीसरा पॉइंट पे निकालना है एक्स इक्वल टू टू पे, तो देखो पी टू पे निकालेंगे तो एक्स से क्या पुट करेंगे टू, तो five multiply two minus four multiply two का स्क्वायर प्लस थ्री। अब देखो फाइव टू जा टेन माइनस टू का स्क्वायर फोर और फोर फोर जा सिक्सटीन प्लस थ्री। अब देखो टेन और थ्री कितना होगा थर्टीन माइनस सिक्सटीन, माइनस करेंगे कितना आएगा माइनस थ्री, तो यहाँ से इसकी वैल्यू आ गई। ठीक ना। अब क्वेश्चन नंबर सेकंड देखते क्या कह रहा है। तो क्वेश्चन नंबर सेकंड कह रहा है कि फाइंड पी जीरो पे, पी वन पे और पी टू के, ठीक ना, इनकी वैल्यू निकालनी है, ये जो पॉलिनोमियल्स दिए हैं इन सब में रख के। तो देखते कैसे करेंगे। तो सबसे पहले हम अपना क्वेश्चन लिख लेते हैं, किस किस पॉइंट पे निकालना है। सेकंड में पी जीरो पे निकालना है, पी वन पे निकालना है और पी टू पे, इस पे इनकी वैल्यू निकालनी है। तो पहला सवाल दिया है कि P y equal to y square minus y plus one. तो देखो पहले हम यहाँ पे क्या रखेंगे, वाई की जगह जीरो, फिर वन, फिर टू, फिर टू रखेंगे। तो पहले जीरो रखते हैं, तो जीरो रखने पे क्या आएगा जीरो का square minus zero plus one. देखो जीरो का स्क्वायर जीरो माइनस जीरो, तो जीरो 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 और जीरो प्लस वन वन, तो इसका आंसर आएगा वन। ठीक, अब निकालेंगे किस पे, पी वन पे निकालेंगे। तो पी वन पे देखेंगे तो जहाँ जहाँ वाई लिखा वहाँ क्या लिखेंगे, वन लिखेंगे। तो वन का square minus one plus one. अब देखो वन का स्क्वायर क्या आएगा, one minus one plus one, one से वन कट गया, बचा कितना, वन। तो आंसर कितना आ गया, वन आ गया। अब पी टू पे निकालेंगे तो पी टू पे देखो वाई की हर, वाई की जगह हर जगह क्या रखेंगे, टू रखेंगे। तो पी टू पे क्या आएगा, टू का square minus two plus one. देखो इसको सॉल्व करते हैं, टू का स्क्वायर क्या आएगा, four minus two plus one, four में से टू गया टू, और टू और वन कितना होगा, थ्री। तो इसका आंसर क्या आ गया, थ्री आ गया। अब क्वेश्चन नंबर थर्ड देख लेते हैं क्या कह रहा है। तो क्वेश्चन नंबर थर्ड कह रहा है कि वेरीफाई करो, ठीक ना, whatever the following are zeros of polynomial, कि ये इसके जीरोस हैं कि नहीं इस पॉलिनोमियल के, इंडिकेट अगेंस्ट देम। तो पहला का सवाल दिया गया P x equal to three x plus one equal to comma x equal to minus one by three, sorry इसने कहा कि पी एक्स की वैल्यू ये दी गई है, ठीक ना, ये पॉलिनोमियल दिया गया है, इस पे निकालना है कि हमको इसका जीरोस क्या होगा, यही होगा, ये वेरीफाई करना है। तो देखते हैं कैसे करेंगे। तो पहला सवाल हम देख लेते हैं, क्या दिया है, P x equal to three x plus one, ठीक ना, और हमें बताना है कि एक्स इक्वल टू माइनस का वन बाई थ्री इसी का ही क्या है, जीरोस है। तो बस हमें क्या करना है, एक्स जगह क्या पुट करना है, माइनस वन बाई थ्री, तो पुट करते हैं तो P minus one by three equal to three multiply minus का one by three plus one, three से थ्री कटा माइनस वन और प्लस वन कितना आएगा, जीरो। तो याद रखना अगर जो तुम अगर उसका जीरो पुट करते हो किसी भी पॉलिनोमियल में, अगर उसकी वैल्यू क्या आ जाए, जीरो आ जाए, तो समझ लेना कि वो उसका क्या है, पार्ट है या उसका जीरोस है। तो यहाँ से क्या होता है, वेरीफाई होता है, ठीक। सेकंड पार्ट क्या दिया इसका कि P x equal to five x minus pi, ये वैल्यू दी हुई है, ठीक ना। इसने कहा कि x equal to four upon five, इसका क्या है, जीरोस होना चाहिए, ठीक ना। तो देखते हैं कैसे करेंगे। तो सीधा सीधा हम क्या करेंगे, एक्स ये क्या पुट करेंगे, फोर अपॉन फाइव, तो पुट करते हैं तो P four upon five equal to five multiply four upon five minus pi. अब देखो फाइव से फाइव कट गया, बचा फोर। अब पाई की वैल्यू हमें पता है ट्वेंटी टू अपॉन सेवन होती है। अगर इसको माइनस करेंगे तो क्या तुमको जीरोस मिलेगा, नहीं मिलेगा ना। तो इसका मतलब ये इसका वेरीफाइड पर्सन नहीं है या फिर इसका जीरोस ये नहीं है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, थर्ड। थर्ड क्या कह रहा है, थर्ड कह रहा है कि P x equal to x square minus one, ठीक ना, ये इक्वेशन दी हुई है। इसने कहा कि एक्स इक्वल टू वन और माइनस वन, इसके जीरोस हैं कि नहीं। तो बस कुछ नहीं करना, पहले एक्स का मान वन रखेंगे और फिर माइनस वन, अगर इन दोनों को रखने पे क्या आ जाए, जीरो आ गए, तो इसका मतलब ये इसका जीरोस होंगे और ये वेरीफाइड हो जाएंगे। तो रखते हैं, तो देखो जब एक्स का मान वन रखोगे तो वन का स्क्वायर माइनस वन कितना आएगा, वन का स्क्वायर वन और वन से वन गया जीरो। तो इसका मतलब ये जो वन रखा है तुमने, ठीक ना, या आपने जो रखा है वन, इसको रखने पे अगर ये जीरो दे रहा है तो इसका मतलब क्या है, ये इसका जीरोस है। अब माइनस वन भी रख के देखते हैं, तो माइनस का वन का स्क्वायर माइनस वन, अब माइनस वन का स्क्वायर क्या होता है, वन, वन माइनस वन और माइनस करेंगे कितना आएगा, जीरो। तो देखो यहाँ पे भी जीरो मिल रहा है, इसका मतलब वन और माइनस वन इस इक्वेशन का क्या है, जीरोस है, ठीक ना। अब <coughs> क्वेश्चन नंबर फोर्थ देखते क्या कह रहा है। तो क्वेश्चन नंबर फोर्थ कह रहा है कि P x equal to x plus one, फिर दूसरे ब्रैकेट में एक्स माइनस टू, ठीक ना, दोनों मल्टीप्लाई में है। तो इसने कहा कि x equal to minus one और टू इसी के जीरोस हैं कि नहीं है। तो देखते हैं कैसे करेंगे। तो सबसे पहले क्वेश्चन बना, क्वेश्चन देख लेते हैं। तो इसने कहा कि P x equal to x plus one और फिर एक्स माइनस टू, और जीरोस निकालने हैं, हमें चेक करना है कि x equal to minus one और टू पे क्या है, ये जीरोस इसके हैं कि नहीं है, ये वेरीफाइड करना है। तो देखो जब एक्स का मान क्या दिया माइनस वन, तब यहाँ माइनस वन पुट करें तो माइनस वन प्लस वन, ठीक, माइनस वन माइनस टू। अब माइनस वन और प्लस वन कितना आएगा जीरो, और इसको करेंगे तो कितना आएगा माइनस तीन। अब जीरो को इससे मल्टीप्लाई करें तो क्या मिलेगा जीरो, इसका मतलब ये इसका जीरोस है। अब टू रख के देखते हैं, तो टू रखेंगे तो क्या आएगा टू प्लस वन और फिर टू माइनस टू, टू में से दो गया कितना आया जीरो और ये थ्री। अब देखो थ्री को जीरो से मल्टीप्लाई जीरो, तो इसको रखने पे क्या मिल रहा है जीरोस मिल रहा है, इसका मतलब ये दोनों इसके क्या हैं जीरोस हैं। अब क्वेश्चन नंबर फिफ्थ देख लेते हैं क्या कह रहा है कि P x equal to x square, ये क्वेश्चन दिया। अब इसने बोला कि एक्स इक्वल टू जीरो पे ये इसका जीरोस है कि नहीं है, तो देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर फिफ्थ देखा जाए तो इसने दिया है कि P x equal to x square और कहा कि एक्स इक्वल टू जीरो पे इसका जीरोस बताओ कि ये इसका है कि नहीं है। तो सीधी बात है, अगर एक्स इक्वल टू जीरो दिया है तो एक्स की जगह क्या पुट करेंगे जीरो, अगर अगर एक्स की जगह तुमने जीरो पुट किया तो क्या मिलेगा जीरो, इसका मतलब ये इसका जीरोस है, ठीक। अब क्वेश्चन नंबर सिक्स देखते हैं क्या कह रहा है कि P x equal to L x plus m, ये क्वेश्चन दी है। अगर एक्स का मान माइनस एम अपॉन एल रखते हैं, ठीक ना, रखने पे ये जीरो देगा कि नहीं देगा, अगर जीरो देगा तो इसका मतलब ये इसका जीरोस है। तो लिख लेते हैं question P x, question number six क्या कह रहा है, P x equal to L x plus m, ठीक ना, और इसने बोला कि इसका जीरो जो गिवन है माइनस एम अपॉन एल है। अब वेरीफाई करते हैं तो एक्स जगह क्या रखेंगे minus m, m upon L, तो रखते हैं P minus m upon L equal to L multiply minus का m upon L plus m. देखो एल से एल क्या हो गया कैंसिल आउट, और माइनस एम प्लस एम, देखो ये दोनों क्या हो जाएंगे ये भी कैंसिल आउट, तो क्या बचेगा जीरोस। तो इसका मतलब जीरो आने पे इसका मतलब ये इसका क्या है जीरोस है, और यहाँ से ये वेरीफाई होता है। क्वेश्चन नंबर सेवन देखते हैं क्या कह रहा है कि P x equal to three x square minus one, ये दिया हुआ है, x equal to minus one by root three और comma two by root three, ये दोनों इसके जीरोस हैं कि नहीं है ये हमें चेक करना है। तो देखते हैं कैसे करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर हमको कौन सा दिया है सेवेंथ है, ठीक ना। सेवेंथ कह रहा है कि P x equal to three x square minus one, ये दिया हुआ है, हमें पता करना है। तो एक्स इक्वल टू माइनस का वन बाई रूट थ्री और टू अपॉन रूट थ्री, इन दोनों पे जीरो इसके वेरीफाई करने हैं। तो हम पहले ये रखेंगे, तो पी माइनस का वन बाई रूट थ्री, ये हमने वैल्यू रखी, तो थ्री मल्टीप्लाई माइनस का वन बाई रूट थ्री का स्क्वायर और फिर माइनस वन। अब देखो माइनस वन का स्क्वायर वन और रूट थ्री का स्क्वायर थ्री, तो three multiply one by three, three से थ्री कटा, ठीक, तो बचा वन माइनस वन और वन में से वन गया जीरो। तो देखो ये इसका जीरोस को वेरीफाई कर रहा है, या इसका इसका ये पार्ट है, ठीक ना। टू बाई रूट थ्री भी रख के देख लेते हैं, तो पी टू बाई रूट थ्री, ठीक ना, equal to three multiply two by root three का स्क्वायर माइनस वन। अब देखो थ्री मल्टीप्लाई टू का स्क्वायर फोर और रूट थ्री का square three minus one, three से थ्री कटा, फोर में से वन आया, कितना बचा थ्री, तो थ्री आ रहा है ना, तो इसका मतलब यहाँ पे जीरो नहीं आ रहा है, तो इसका मतलब ये इसका जीरोस नहीं है, और जब ये इसका जीरोस नहीं है इसका मतलब ये वेरीफाइड नहीं है, तो लिखेंगे नॉट वेरीफाइड है, ठीक ना। अब क्वेश्चन नंबर एट देख लेते हैं। एट्थ क्या कह रहा है, तो एट्थ में कह रहा है कि P x equal to two x plus one, ठीक है ना, ये हमको इक्वेशन दी है। इसने कहा कि x equal to one by two पे बताओ कि इसका जीरोस है कि नहीं है, तो देखते हैं कैसे करेंगे। तो लिख लेंगे P x equal to two x plus one, ये दिया हुआ है और जीरो इसका दिया है x equal to one by two. तो वेरीफाई करते हैं, तो पहले एक्स की क्या लिखेंगे वन बाई टू, तो P one by two equal to two multiply one by two plus one, two से टू देखो क्या हो गया कैंसिल आउट, बचा वन प्लस वन, ऐड करेंगे कितना आएगा टू। अब यहाँ पे जीरो तो मिल नहीं रहा, जीरो मिल नहीं रहा है, तो इसका मतलब ये इसका जीरोस नहीं है, तो ये क्या होगा नॉट वेरीफाइड, ठीक ना। अब क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्थ क्या कह रहा है, कह रहा है find the zeros of polynomials in each of the following cases. पहला दिया P x equal to x plus five, दूसरा दिया P x equal to x minus five, तीसरा P x equal to two x plus five, और चौथा ऐसे ऐसे करके इसके सवाल दिए। तो करते हैं। पहला सवाल क्या दिया गया है, तो फोर्थ का पहला सवाल दिया गया है कि P x equal to x plus five. अच्छा, इसका जीरोस निकालना है ना, तो अगर तुमको जीरोस निकालने तो कुछ नहीं करना होगा, बस तुम्हें पी एक्स की वैल्यू को क्या कर देना है, जीरो कर देना है। तो लेट कर लेंगे P x equal to zero, जब ये जीरो हो जाएगा तो zero equal to x plus five, five plus का हो गया तो माइनस का, तो माइनस का फाइव इक्वल टू एक्स, तो इसका जीरो क्या आ गया, माइनस फाइव आ गया, ठीक। अब सेकंड सवाल देखते हैं। सेकंड सवाल क्या कह रहा है इसका कि P x equal to x minus five पे निकालना है, तो निकालते हैं P x equal to x minus five पे, तो फिर से हम क्या करेंगे, लेट करेंगे पी एक्स को जीरो, तो x minus five equal to क्या आएगा जीरो। अब माइनस का फाइव उधर गया तो प्लस का, तो एक्स का मान क्या आ गया फाइव, तो इसका जीरो क्या आ गया फाइव आ गया। अब क्वेश्चन नंबर थर्ड देखते हैं क्या कह रहा है। तो क्वेश्चन नंबर थर्ड कह रहा है कि P x equal to three x minus two, ठीक ना, इसमें जीरोस निकालने हैं तो लिख लेते हैं P x equal to x minus two, ठीक ना, sorry three x minus two ये दिया हुआ है। तो हम पी एक्स को फिर क्या करेंगे, लेट करेंगे P x equal to zero, तो जीरो इक्वल टू क्या आएगा three x minus two, minus two उधर गया तो प्लस का, और थ्री एक्स थ्री मल्टीप्लाई में उधर गया तो डिवाइड में, तो टू बाई थ्री, तो ये एक्स का मान आ गया या इसका जीरोस आ गया, ठीक। क्वेश्चन नंबर फोर्थ देखते हैं, फोर्थ नहीं फिफ्थ देखते हैं। फिफ्थ क्या कह रहा है, फिफ्थ कह रहा है कि P x equal to three x ये दिया गया है। अब P x equal to three x दिया गया है, देखो अब P x equal to three x दिया तो इसका मतलब हमको इसका जीरोस निकालना है, तो हम पी एक्स की जगह क्या करेंगे, जीरो लेट करेंगे, तो लिख लेंगे let P x equal to zero, तो यहाँ लिखेंगे zero equal to three x. अब देखो थ्री मल्टीप्लाई में हो जाएगा तो जीरो डिवाइड में, तो zero upon three equal to x. अब जीरो को किसी भी नंबर से डिवाइड करो तो क्या मिलेगा जीरो, तो इसका आंसर क्या आएगा जीरो आएगा। अब जीरो आ रहा है, इसका मतलब क्या है कि ये इसका जीरो है, ठीक ना, और इसका जीरो क्या आया, जीरो आया, ठीक। अब क्वेश्चन नंबर फिफ्थ देखते हैं, सिक्स देखते हैं क्या कह रहा है कि P x equal to A x, तो लिख लेते हैं। सिक्स है P x equal to A x. अब देखो फिर से लेट करेंगे पी एक्स को क्या, जीरो, तो यहाँ जीरो रखते हैं, zero equal to A x. अब ए मल्टीप्लाई में देगा तो डिवाइड में, तो zero upon A equal to x, divide करेंगे कितना आएगा, जीरो आएगा, ठीक ना। अब एक्स का मान जीरो तो इसका जीरो क्या आया, जीरो ही आएगा। अब क्वेश्चन नंबर सेवन देखते हैं क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर सेवन कह रहा है कि P x equal to C x plus D, ठीक ना। सेवन कह रहा है कि, सेवन कह रहा है P x equal to C x plus D. अब देखो पी एक्स फिर यहाँ से लेट करेंगे पी एक्स को क्या, जीरो, तो यहाँ जीरो लिखेंगे, zero equal to C x plus D. अब देखो डी प्लस का उधर गया तो माइनस का, तो माइनस का D equal to C x, C multiply में उधर गया तो डिवाइड में, तो माइनस का डी अपॉन सी, ये किसका मान आ गया, एक्स का आ गया, तो इसका जीरो क्या आया, माइनस का डी अपॉन सी आ गया, ठीक ना। अच्छा देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड किया कि नहीं किया, सॉरी क्वेश्चन नंबर थर्ड हमने ये कर दिया था, ठीक ना, जबकि ये क्वेश्चन नंबर फोर्थ था। अब क्वेश्चन नंबर थर्ड भी कर लेते हैं। तो क्वेश्चन नंबर थर्ड क्या कह रहा है, कह रहा है कि P x equal to two x plus five, इसमें इसका जीरोस निकालना है तो लिख लेते हैं P x equal to two x plus five. तो हम फिर से यहाँ से लेट करेंगे पी एक्स को क्या, जीरो, तो जीरो इक्वल टू क्या आएगा, टू एक्स प्लस फाइव। अब फाइव प्लस का उधर गया तो माइनस का, equal to two x, two multiply उधर गया तो डिवाइड में, तो फाइव बाई टू माइनस का, यहाँ से एक्स का मान आ गया या इसका जीरो आ गया, ठीक। तो बच्चों अगर आपको इस एक्सरसाइज में, ठीक ना, कोई भी दिक्कत होती है तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, हम उसका सोल्यूशन आपको बता देंगे। इसके अलावा हम अपनी पुरानी वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल लेंगे, आप वहाँ से उसे चेकआउट कर सकते हैं। और अब अगर आपको इनमें कोई डाउट है तो आप बता सकते हैं, ठीक ना। धन्यवाद आज की क्लास के लिए।